हेलो एवरिवन गुड मॉर्निंग सुब प्रभाद वेलकम बैक टू माई चैनल रेशु मोनु व्लॉग में तो अभी सुबा का टाइम है और हम लोग का नास्ता वगेरा सब हो गया है मैं नास्ता बना कर खाने के बाद फिर व्लॉग स्टार्ट कर रही हूं जल्दी जल्दी था उस टाइम मुझे तो मैं वीडियो वगेरा नहीं बना पाई उसके बाद इधर मैं सफाई करने लग गई तब मैं वीडियो बनाने स्टार्ट कर रही हूं तो दोखिया यहां पर सोफा काफी गंदा हो गया था उरा हाला कि यह सोफा का कवर ना दो दिन में दो तीन बार दूल गया क्योंकि श्रेव की तब्य ठीक नहीं थी पॉटी वगेरा कर दिया था उसमें सुसू वगेरा तो फिर मैं दो तीन बार दूल गया है वह सोफा कवर फिर भी धूल वगेरा तो आही जाता है तो उसको और खाया पिया था तो गिरा भी दिया था कुछ-कुछ तो जाड़ दी हूं और उसके बाद फिर से मैं उसको लगा दी हूं और अब मैं लग गई हूं जाड़ो लगाने के लिए तो यहां पर जो सामान है उसको धोना है तो डाल दी हूं मैं वेसिन में उसको बाद में धोंगी और इधर जो पैरदानी है उसको अच्छे से जाड़ लेती हूं क्योंकि काफी गंदा हो जिया रहता नटा है बार बार चले से यह पर सोच रेए थी फिर मैं उधर लेकर गई हूँ और उसको जॉड़ दी हूँ और उधर ही रख दी और अब अब आ गई हूँ फिर मैं झाड़ू लगाने के लिए तो किचन से स्टार्ट कर रही ह सामान काफी हो जाता है नीचे नीचे में तो सब को हटा हटा के करना पड़ता है नीचे कीचेन जो है काफी छोटा है इसके वज़े से मतलब मेरा पूरा सामान जो है भर जाता है कीचेन में कुछ रेक वगरा नहीं है तो और पूरे सामान को मुझे हटा हटा के करना पड़ता मेरा पूरा नीचे में हैं तो देखिए यापर मैं पूरा कीचन को जाड़ो लगा कर अब निकल रहे हूं और अब मैं लगाऊंगी जाड़ो रूम को तो रूम भी काफी गंदा हो गया है पूरा धूल वगेरा काफी आता है तो तो औरना मैं सुझी का खलवा बनाई थी तो बाबो परिशान कर रहा था, पाओ करके पाओ पाओ जल्दी से मुझे, तो थोड़ा सा मेरे हाथ से सुजी भी गिर गया था, तो मैं उस वक्त तो नहीं उठा पाई थी, मैं सुजी बनाई थी रात में, तो उस वक्त तो नहीं बना, मतलब नहीं उठा पाई थी, तो फिर सुबेरे अभी मैं उठाऊंगे उसको तो वो भी पूरा फैल गया था अब छोटा छोटा तो रहता है वो भी पूरा फैल गया था कीचन में तो जैसे तो थोड़ा बहुती साफ की थी मैं पूरा नहीं की थी तो अभी पूरा साफ हो रहा है तो पूरा सुजी का जो है न आट तो चलिए फिर जल्दी जल्दी अपना जाडू लगा लेते हैं और आप लोग का व्यू अगेरा नहीं आ रहा है तो प्लीज मुझे सपोर्ट कीजेगा आप लोग क्योंकि आप तो जान ही रहे हैं कि सपोर्ट आप लोग के बगेर में तो हो नहीं सकता कुछ आगे बढ़ त प्लीज आप लोग मुझे सपोर्ट कीजेगा मेरे वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब कीजेगा जादा से जादा और कुछ भी वीडियो में कमी होगी तो मुझे बताएगा मैं और किस डंग से वीडियो बनाओं वो भी मुझे बताएगा क्योंकि मैं मेरे को जितना हो सक वैसे ही वीडियो अपना बनाती हूँ जो डेली वर्क करती हूँ उसको तो और भी कुछ कमी होगी तो आप लोग प्लीज मुझे बताएगा और प्लीज प्लीज गाइस आप लोग मेरे वीडियो को लाइक से रा सब्सक्राइब कीजेगा ज्यादा से ज्यादा तो अभी मेरा ज्यादू पूरा कंप्लीट हो गया है गाइस देख सकते हैं उसके बाद मैं पोछा डंडी लेकर जा रही हूँ और लगाना स्टार्ट भी हो गया है तो हॉल से स्टार्ट कर रही हूँ पोछा को तो आप लोग जानी सकते हैं कि मैं हमेशा हॉल से स्टार्ट करती हूँ पो लूंगा बोल रहा है वो तो अपने हाथ से वो रोटी खा रहा है मैं डुबा कर दे दी हूँ चाय और रोटी और सेव क्या रेडी हो गया है नाहाद होकर मतलब पूरा तो नहीं नहीं नह लाई हूँ फिर भी थोड़ा बहुत हाथ पर तुला के उसको नहला धुला कर रेडी कर ही दी हूं और उसके बाद मैं मम्मी को बोली आप देखना मैं इधर पोछा लगा रही हूं तो मम्मी वही पर बैठी हुई हैं देख रही हैं और इधर मैं फटा-फट से पोछा लगा रही हूं तो देखें हाल का हो गया है और छोटेल रूम का भी मैं कर ली हूं उ और रूम का मैं पोछा लगा रही हूं और इधर देख सकते हैं श्रेयू खा रहा है और उधर टीवी लगा दी हूं तो वो टीवी भी देख रहा है मम्मी को ना टच करने नहीं दे रहा है बदमास मेरा बच्चा तो उसके बाद देखे चाड़ो पोछा पुरा कंप्लीट होन मैं आ गई हूं कीचेन में खाना बनाने की तयारी तो आज मैं बनाओंगी मटर आलू की सबजी तो मटर को पहले ही मैं रग दी थी उबालने के लिए तो वो उबल गया है तो उसको खाली कर दी हूं क्योंकि मैं उसी में ही बनाओंगी सबजी को कुकर में ही क्योंकि आलू क को मैं नहीं उबाली हूँ ना और मटर को थोड़ा एक दो सिटी लगा दी हूं तो वह हो गया है फिर और कर दूंगी हालू और मटर डाल कर दो तीन सिटी तो और अच्छे से पक जाएगा अच्छे से गल जाएगा तो काफी मस्त और टेश्टी लगता है अच्छे से गलता है तो फिर पानी सूख गया था, पानी था उसमें तो, उसके बाद फिर तेल डालकर- अब मैं जीरा वगएर काड दी हूं उसमें , और इधर आलू , प्याज वगएर्या सब काट ली थी, पहले मैं तो प्याज और मिर्ची को ढाल दी हूं और मसाला भी मैं रेडी कर ली थी मिक्सी में पीछ ली थी मैं प्याज और लहसुन को तो देखे मसाला भी तयार हो गया है और अभी मैं बना रही हूँ चामल दोनों को साथ में रख रही हूँ तो मैं चामल का पानी तो पहले से ही चड़ा दी हूँ देखें इंडक्शन पे क्योंकि ये नया चामल है मैं पहले बनाई थी तो उस दिन मतलब बनाई थी कल तो अच्छे से नहीं हुआ था मतलब पूरा गिला हो गया था मतलब दो घड़ी का दो सेकेंड का ही फरक हो गया मतलब मुझसे की मैं नहीं देख पाई और नया चामल था तो वो पूरा गिला हो गया था तो आज मम्मी बोली कि ऐसा बनाने से गिला नहीं होगा तो फिर मैं वही बना रही हूं तो पहले से उबालने के लिए रख दी हूं पानि जाएगा तो तो पिर मैं चामल को ढ Rück दी हूं उसको भी जैसे पानि उबलेगा तो फिर मैं चामल उसमें डाल दूगी और इधर में त्यारी कर्यों सब् talking तो भी बाने मिक्सी मिशिमी चला दूंगी कि तो फिर ठीज हो जाएगा फिर मसाला को भी डाल दी और देखी तमाटर को भी मैं पीछ ली हूँ और उसको भी मैं डाल दी हूँ मसाला पुरा भून जाएगा उसके बाद फिर मैं डालूंगी मतर और आलू को तो उसमें टाइम लगेगा अभी थोड़ा सा तो थोड़ा देर के लिए गैस पिछोड़ देती हूँ ऐसे ही और जो मिक्सी का जार है उसको मैं धोके रखती हूँ और उसको अच्छे से चम्मत चला दी ढखती हूँ वो पकते रहेगा और इधर मैं पानी को देख रही हूँ बठ हुआ नहीं था तो थोड़ा सा बढ़ा दी हूँ उसको और आज मैं पोहा बनाई थी तो थोड़ा सा पोहा बज गया है तो अब मैं उसको खाली कर देती हूँ और उसके बाद कड़ाई को मैं धोने के लिए डाल देती हूँ फिर मैं इधर कुकर में मसाला जो भूझने के लिए डाली थी उसको अच्छे से देख रही हूँ चेक कर रही हूँ तो भूझ गया है थोड़ा सा मसाला अच्छे से और हालू को भी डाल देती हूं उसके बाद उसको भी भूंजने के लिए थोड़ा सा रख देती हूं तो धकन को ढख देती हूं और पानी को मैं देख रही हूं उबला है की नहीं तो अभी नहीं उबल रहा था तो रख दी हूं ऐसे ही और उसमें थोड़ा सा चाय बच गया है त और उसके बाद कुकर का धकन बंद करके अब दो तीन सीटी लगाऊंगी और देखे चामल का पानी जो है खौल गया है वो भी उबल गया है तो उसमें मैं चामल को डाल दी हूं और उसके बाद उसको अच्छे से मैं चला देती हूं और कढ़ाई को रख दी हूं साइड में औ और इधर सीटी लगाने के लिए रख दी हूँ अब वो सीटी लग जाएगा दो चार सीटी उसके बाद मटरालो की सबजी कमप्लेट और अब देखे कुकर में दो चार सीटी हो गया है तो बस अब मैं उतार दी गैस बंद कर दी और चामल को भी मैं बीच बीच में चेक कर ही अधर स्रेयू को भी देख रही थी मम्मी से बात भी कर रही थी मैं तो सबजी तो बन गया है मेरा उसके बाद फिर मैं उधर साइड में रख दी हूँ और फिर इधर गैस को पोचने के लिए भी लग गई हो जाएगा मेरा जल्दी हो जाएगा मतलब काम इसलिए तो कैस को अभी पोच दी क्योंकि गैस में अभी मुझे काम कुछ भी नहीं करना है और मतलब मेरा जो खाना है वो बनकर कंप्लीट हुई गया है चावल बस होने वाला है उसको भी मैं पसा दूंगी और कीचन को भी अच्छे से क्लीन कर दूंगी तो चलिए इस वीडियो में बस इतन ही मिलती हुँ नेक्स वीडियो में तो प्लीज मुझे सपोर्ट कीजेगा लाइक सेर सब्सक्राइब कीजेगा